संभल में पुलिस को एक बार फिर बड़ी कामयाबी हासिल हुई है, जहां पुलिस ने ट्रिपल मर्डर का खुलासा करते हुए एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले चंदौसी कोतवाली क्षेत्र के पौश और महफूज समझे जाने वाली कॉलोनी में रिटायर्ड इंस्पेक्टर की बुजुर्ग पत्नी सहित तीन लोगों की हत्या की गई थी और आरोपी मौके से फरार हो गया था। एक साथ तीन मर्डर होने से इलाके में सनसनी फैल गई थी, जिसके बाद से पुलिस मामले की गंभीरता से जांच कर रही थी। वहीं पुलिस ने आज हत्या का खुलासा करते हुए आरोपी युवक को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार युवक ने कर्ज चुकाने के लिए लूट और हत्या का प्लान बनाया था और तीन लोगों की हथौड़े से पीट पीट कर और गला काट कर निर्मम हत्या कर डाली थी।
जनपद संभल में चंदौसी क्षेत्र था, जहां पे एक परिवार के तीन सदस्य, जिसमें एक नौकरानी थी, एक देवर था और एक महिला ओनर थी, तीनों की गला रेत करके हत्या हो गई थी। इस घटना 18 तारीख 16 तारीख की घटना थी जो 19 तारीख को रिपोर्ट हुई थी और 19 तारीख से ही हमारी पांच टीमें बनाई गई थी, जिसमें सीओ, एडिशनल एसपी और हमारे कई थानों की फोर्स, सर्विलांस टीम और स्वाट टीम, कई टीमें लगाई गई थी। पाँच छः टीमें इस पर लगातार काम कर रही थी। इसके बाद इसका खुलासा हुआ है। इसमें जो एक व्यक्ति अभियुक्त है शानू, ये थवई का काम करता था, जो घर बनाने का काम करते हैं। इसको पैसे की ज़रूरत थी, कुछ दो ढाई लाख रुपए कर्ज थे इसके ऊपर।
वहीं पुलिस अधीक्षक ने खुलासा करने वाली टीम को पच्चीस हजार का नगद पुरस्कार देकर सम्मानित किया है। फिलहाल पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है और आगे की कार्रवाई की जा रही है। Punjab Kesari टीवी के लिए संभल से मुजम्मल दानिश की रिपोर्ट।